दोस्तों नमस्ते प्रडाम तो कैसे हैं आप लोग आई होग आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों चलिए हम आपको एक कहानी सुनाते हैं यह कहानी तेनाली राम की कहानी है यह कहानी बहुत हिरोचक यह इंट्रेस्टिंग है कहानी का सीरसक है महाराज का सपना दोस्तों इस दे पहले कि हम आपको कहाणी में ले चलें आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक जरूर करें आपके लाइक के उस सब्सक्राइब से हमें मोटीवेशन मिलता है तो चलिए सुरू करते हैं कहाणी महाराज का सपना एक दिन जब राजा देवराय दरबार में पुंचे तो किसी कहरी सोच में डूबे हुए थे जब ये सिंहासन पर वीराजे तो दरबार की कारेवाही प्रारम करने के पूर दरबारियों की बीती राद देखा अपना सपना सुनाने लगे सपने में महाराज ने बादलों के बीच उड़ता हुआ एक सुन्दर महल देखा था जो बहमूले पत्थरों से बना हुआ था हरा भरा बगीचा और फबारा उस महल की सोभा बढ़ा रहे थे इतने में ही सपना तूट गया किन्तु महाराज उसे भुला नहीं पा रहे थे उन्होंने दरबारियों से पूछा कि इस सपने का क्या अर्थ है क्या यह सपना पूरा करने योग है तेनारी राम कहना चाहता था कि इस तरह का सपना ब्यर्थ होता है इसे भूल जाना चाहिए किन्तु उसके कहने के पहले ही राजगुरू बोल पड़ा महाराज मेरे वीचार में आपको यह सपना इसलिए आया ताकि आप इसे पूरा कर सके आपको अपने सपनों के महल का निर्बार करवाना चाहिए राजगुरु लोभी और धूर्त प्रोवित्त का वेक्ति था वो चाहता था कि महल निर्माड की जिम्मेदारी उसे दे दी जाए ताकि वह निर्माड में बेकिये जाने वाले धन को स्वयाल फड़ ले ते नाली राम राजगुरु की योजना समझ गया था किन्तु वह कुछ कहता उसके पहले ही महाराज ने महल निर्माड की जिम्मेदारी राजगुरु को सौप दी और उसे अगले ही दिन से कारे प्रारम करने का आदेश दे दिया दिन गुजरते रहे राजगुरु ने महल निर्माड का कारे प्रारम नहीं किया महाराज जब भी उससे महल के बारे में पूछते तो वह निर्माड में हो रही देरी का कोई न कोई बहाना बना देता वह महाराज के उनके सपने के बारे में तरह तरह के प्रस्ण पोच्चता और उनके समय बहाने के साथ साथ बजट के नाम पर धन भी एटता एक दिन महाराज किष्ण देव राय के दरबार में एक ब्रिद्य ब्यक्ति आया और न्याई की गुहर लगाने लगा महाराज अपनी न्याय प्रियता के लिए प्रशिद्य थे उन्होंने ब्रिद्य को आश्वशन दिया कि उसे न्याय का न्याय अवश्य दिया जाएगा और उससे उसकी समस्या पूँची है ब्रिद्य ब्यक्ति बताने लगा कि वह एक धनी व्यापारी था लेकिन एक सब्ताह पहले उसका धन लूट लिया गया और उसके परिवार की हत्या कर दी महाराज से पूँचा कि क्या वह जानता है ऐसा किस ने किया ब्रिद्य ब्यक्ति बोला कल रात मुझे एक सपना आया और उसमें मैंने देखा कि महाराज आपने और राजगुरु ने मेरा धन लूटा है और मेरे परिवार की हत्या की है यह सुनकर महाराज कुरोधित हो गए और बोले क्या अनाप सनाब्बक रहे हो तुम्हारा सपना मात्र एक सपना है वो सच कैसे हो सकता है बृद्धिव्यक्ति ने उत्तर दिया मैं उस राज्य का निवासी हूँ जहां के राजा ने एक सपना देखा अब उस असंभो सपने को पूर्ण करने में लगा हुआ है तो अवश्य ही मेरा सपना भी सच ही होगा उत्तर सुनकर माराज को अपने गलती का एहसास हुआ उन्होंने ध्यान से बृद्धिव्यक्ति को देखा तो समझ गए कि वह तेनाली रामी है जो भेश बदल कर उन्हें उनकी गलती समझाने आया है उन्होंने उसी समय अपने सपनों का माल बनाने का आदेश निरस्त कर द या दोस्तों अगर कहानी आपको अच्छी लगी हो तो कहानी को अपने दोस्तों के बीच से जरूर करें मिलते हैं कल एक और नई कहानी के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत बंदिमादेश